नमस्कार, कोई किंडिया चैनल में आपका स्वागत है, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अपने वार्षे बिजनेस से किसी को आडियो कॉल, वीडियो कॉल कर रहे हैं लेकिन आपके WhatsApp बिजनेस से call नहीं जा रहा है, call नहीं लग रहा है, या कोई और भी problem है, तो उस problem को आप ठिक करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, तो उस problem को ठिक करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फोन में settings को open करना है, तो चलिए settings को open करते हैं, open करने के बाद आपको उपर की और scroll करना है, scroll करने के बाद आपके फोन में एक apps, app list या app management के नाम से कोई भी option दिखेगा, तो आपको उस पे click करना है, तो चलिए हमारे फोन में apps दिया गया है, तो हम यहाँ पे click करते हैं, click कर के बाद यहां पर आपको एक Manage Apps का Option मिलेगा अब आपको यहां पे किलिक करना है उसके बाद आपके फोन में जूभी एप इंस्टॉल्ड होगा यहां पे दिखने लगेगा अब इसमें क्या करना है कि आपको वार्से बिजनेस को ढूंड लेना है ढूंडने के बाद आपको बिजनेस पे किलिक करना है और उपर में आपको एक Storage का Option मिलेगा अब आपको यहां पे किलिक करना है और नीचे में आपको एक Clear Data का Option मिलेगा अब आपको यहां पे किलिक करना है और यहां से आपको क्या करना है कि आपको Clear Cash पे किलिक कर देना है और यहां से आपको OK करना है यहां से आपको manage space या clear data नहीं करना है, नहीं तो आपके वारसे business से आपका account logout हो जागा, उसके बाद आपको यहां से back करना है, अब यहां पर आपको एक data usage का option मिलेगा, अब आपको यहां पे click करना है, और यहां से आपको यह चेक कर लेना है कि आपके phone में mobile data sim 1, mobile data sim 2, wifi और background का जो option है वो on है की नहीं, अगर आपके phone में on नहीं है, तो यहां से सभी को on कर लेना है, उसके बाद अब आपको नीचे में एक app permissions का option मिलेगा, अब आपको यहां पे click करना है, और आपको उपर क्योर स्क्रॉल करना है, और यहां पर आपको चेक करना है कि not allowed में कोई भी permission दिख रहा है की नहीं, अगर यहां पे दिख रहा है तो आपको क्या करना है कि उसके click करना है, और यहां से आपको allow को select करना है, बारी बारी से सभी permission को आपको allow कर देना है, allow करने के बाद आपको क्या करना है कि recent से इसको हटा देना है, हटाने के बाद अपने mobile के display को उपर स से नीचे की ओर डाउन करना है और एक बार आपको क्या करना है कि एरोपलेन मोड को ओन करना है ओन करने के थोड़ा धिर बाद इसको फिर से ओफ कर देना है ओफ करने के बाद अब यहां से इसको आपको क्या करना है कि कट करना है कट करने के बाद अब आपको अपने फोन में business को open करना है open करने के बाद अब यहाँ पर आप जिसको भी call करना चाहते हैं call लगाना चाहते हैं यहाँ से call कर सकते हैं अगर आप audio call करना चाहते हैं तो audio call कर सकते हैं अगर आप video call करना चाहते हैं तो video call कर सकते हैं तो चलिए यहाँ पर हम audio call करना चाहते हैं और यहाँ पर हम call पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहां पर फिर से कॉल पर क्लिक करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं कि यहां से कॉल होने लगा है तो इस तरह से अगर आपके वार्षर बिजनेस से कॉल नहीं जा रहा था कोई भी कॉल नहीं लग रहा था तो उस प्रोब्लेम को ठीक कर सकते है धन्यवाद